नमस्कार, Jabalpur live के इस बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आकाश और अब देखते हैं खबरें विस्तार से। जबलपुर में कोरोना संक्रमण का प्रकोप लगातार जारी है। जबलपुर में जितने भी टेस्ट हो रहे हैं उसी के हिसाब से मरीजों की संख्या भी लगातार बढ़ रही है। सी एम एच ओ रत्नेश कुररिया ने बताया कि जबलपुर में कोरोना संक्रमण के मरीजों का आंकड़ा एक हजार इक्यानवे पहुंच गया है। जिले में कोरोना संक्रमण के अभी तक छब्बीस लोगों की मृत्यु हो चुकी है।
आज दिनांक में तकरीबन साढ़े छः सौ सैंपल्स की रिपोर्ट आई है, जिसमें पच्चीस व्यक्ति संक्रमित पाए गए हैं, जिनको मिलाकर हमारी पॉजिटिव मरीजों की संख्या एक हज़ार इक्यासी हो गई है। आज दिन में बाईस व्यक्ति डिस्चार्ज हुए हैं, जिनको मिलाकर सात सौ सैंतालीस व्यक्ति डिस्चार्ज हो गए हैं। अभी एक्टिव केस हमारे तीन सौ आठ हैं।
मरने वालों की संख्या कितनी हुई है?
आज हमारे पास कोई मृत्यु नहीं हुई।
कोरोना से जागरूक करने के लिए पुलिस और जिला प्रशासन द्वारा चौराहों पर नुक्कड़ नाटक का मंचन तो करवाया ही जा रहा है, साथ ही कार्टून के माध्यम से भी जागरूक किया जा रहा है। पुलिस ने त्योहार के लिए सोशल मीडिया पर नया कार्टून अपलोड किया है। राष्ट्रीय साइबर अपराध रिपोर्टिंग पोर्टल साइबर अपराध की शिकायतों की ऑनलाइन रिपोर्ट करने के लिए पीड़ितों और शिकायतकर्ताओं को सुविधा प्रदान करने के लिए भारत सरकार की एक पहल है। ये पोर्टल केवल साइबर अपराधों से संबंधित शिकायतों, विशेष रूप से महिलाओं और बच्चों के खिलाफ साइबर अपराधों के लिए है। मास्क न पहनने, फिजिकल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करने और कोरोना संबंधी प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ जिले में चलाए जा रहे रोको टोको अभियान के तहत एक सौ चौरासी लोगों पर कार्रवाई करते हुए जुर्माना वसूला गया है। कलेक्टर एवं जिला दंडाधिकारी भरत यादव ने थाना क्षेत्र खमरिया के तीन आरोपियों क्रमशः रामरुद्र यादव, रामलखन यादव, रज्जन यादव के विरुद्ध मध्य प्रदेश राज्य सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ नब्बे की धारा के तहत कार्रवाई करते हुए जिला जबलपुर और सीमावर्ती जिले मंडला, डिंडौरी, नरसिंहपुर, दमोह, सिवनी, कटनी और उमरिया की सीमाओं से अड़तालीस घंटे के भीतर बाहर चले जाने का आदेश पारित किया है। अगर हमारी वजह से किसी का जीवन बचता है और कोई व्यक्ति अपनी तकलीफ से जीत सकता है तो इससे अच्छी बात क्या होगी, हम किसी के काम आ सकें, ऐसा एक सैंतालीस वर्ष की उस महिला ने कहा जब इसे इस बात की जानकारी है कि हम हैं ना फाउंडेशन दिशा वेलफेयर सोसाइटी के द्वारा दी गई कि आप कोरोना पॉजिटिव थे और अब आप स्वस्थ हो चुके हैं और आपकी वजह से अब और भी लोग स्वस्थ हो सकते हैं। तब जबलपुर के कटंगा आलोक टावर लक्ष्मी परिसर निवासी शांति आर्या ने कहा कि इस पवित्र काम को करने के लिए तैयार हूं और इस तरह से शांति आर्या प्लाज्मा थेरेपी करवाने के लिए आगे आ गई। उन्होंने ये भी बताया कि वह इस नेक काम को करके खुद को खुशनसीब समझेंगी। रक्षाबंधन पर इस बार हवाई सफर सस्ता होगा। शहर से मुंबई और दिल्ली आने जाने वालों को सामान्य दिनों की तरह फेयर चुकाना होगा, जबकि पिछले वर्षों में रक्षाबंधन के अवसर पर फेयर में भारी उछाल आता था। यह बारह से बीस हजार रुपए तक प्रति फ्लायर्स पहुंच जाता था। इस बार कोरोना संक्रमण के चलते फ्लायर्स कम मिलने से फेयर कम है। शहर में कोरोना काल में भूखे और गरीबों की सेवा के साथ ही कोरोना से मृत मरीजों के अंतिम संस्कार का जोखिम भरा काम करने वाले मोक्ष संस्थान ने मेडिकल अस्पताल में इलाजरत मरीजों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना के साथ सुंदरकांड के पाठ का आयोजन किया।
सामान्य प्रशासन विभाग का फर्जी आदेश लेकर जे डी ए अध्यक्ष बनने का ख्वाब बुनने वाला अब पुलिस से बचने की जुगत में लगा है। गत रात पुलिस ने उसके घर दबिश दी। पता चला कि वह दोपहर से ही फरार हो गया। पुलिस की जांच में पता चला कि वह अपने दो पहिया वाहन से भी जे डी ए अध्यक्ष लिखाकर चल रहा था। दरअसल वह कांग्रेस कार्यकर्ता है। फिलहाल पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। प्रशासन और पुलिस की संयुक्त टीम ने एक्सपायर हो चुके सामान पर डिजिटल मशीन से नई डेट डालकर बाजार में बेचकर लाभ कमाने वाले चार लोगों को पकड़ा है। मौके से बदलने के काम से आने वाली मशीन और एक्सपायर हो चुके नामी गिरामी कंपनी के उत्पाद भी जब्त किए गए हैं।
कल माड़ोताल थाना अंतर्गत जो नकली सामान बनाने की फैक्ट्री पकड़ी गई थी, उसी के तारतम्य में आज निशानदेही पर अलग अलग जगह दबिश दी जा रही है। उसी दौरान यहाँ आज शांतिनगर गोहलपुर में कार्रवाई की गई और लगभग चार गोदामों में यहाँ से नकली सामान जब्त किया जा रहा है।
सर, लगभग कितने का माल होगा यहाँ?
अभी प्राइमरी तौर पे ये पंद्रह से बीस लाख का सामान जो मार्केट वैल्यू है ओरिजिनल सामान की, उसके बराबर का सामान यहाँ पर जब्त किया जा रहा है।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कोरोना को हराकर जल्द अपने घर लौटें, इस कामना के साथ जबलपुर में कृषि उपज मंडी की महिला कर्मचारियों ने गणेश जी की प्रार्थना की।
उनके लिए बस यही हम लोग कामना करना चाहते हैं कि वो जल्दी से जल्दी स्वस्थ हों और स्वस्थ होने के बाद पुनः अपने जो देश के लिए, राज्य के लिए जो उनके कार्य हैं उनको आगे बढ़ा सकें। साथ ही हम यह चाहते हैं कि जो कृषि उपज मंडी के जो हम कर्मचारी हैं उनका जो वेतन भत्तों का निर्धारण है उनकी सुनिश्चितता की जाए, क्योंकि हमारी जो आवक है मंडियों में उससे ही हमारा वेतन निकलता है और जो मंडियों में जो मॉडल एक्ट लागू होगा उससे हमारी आवक प्रभावित होगी, जिसके कारण हमारा वेतन की अनिश्चितता की स्थिति बन रही है। अतः हम चाहते हैं कि इसको निश्चितता प्रदान की जाए।
जिला प्रशासन, पुलिस और नगर निगम ने बुधवार को सुबह रांची अंतर्गत ग्राम मोहनिया में भूमाफिया और आपराधिक तत्वों द्वारा करीब दो एकड़ शासकीय भूमि पर अवैध कब्जा पर बनाई गई दूध डेयरी और अगरबत्ती कारखाने को जे सी बी मशीन से ध्वस्त कर दिया। कलेक्टर भरत यादव के निर्देश पर और अपर कलेक्टर संदीप जी आर के मार्गदर्शन में ये कार्रवाई एस डी एम रांची दिव्या अवस्थी के नेतृत्व में की गई।
दो सौ चवालीस खसरा नंबर दो सौ छियालीस में दिलशाद और बोरकर सागर जी का घर बना हुआ है, सतीश सागर, उनको तोड़ने की कार्रवाइयाँ की गई।
मैम, क्या क्या निर्माण इसमें भूमि पे कर लिया गया था इनके द्वारा?
ये बहुत बड़ा दो एकड़ के करीबन रकबा है, जिसमें अगरबत्ती की फैक्ट्री, डेयरी, दूध संचालन का और स्विमिंग पूल बनना और घर, एक घर भी यहाँ पर बना पाया गया है। और उसके बगल में सतीश सागर का जो घर है वो रहवासी पूरा।
किस प्रकार की इनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी?
इनके ऊपर कार्रवाई तो एक तो हम माफिया मंडल जैसा बताया कि इनके ऊपर कई प्रकार के अपराध भी दर्ज हैं, उसके तहत जो कार्रवाइयाँ होंगी। और ये अतिक्रमण की कार्रवाई थी जो कि हमने उनको सूचना दी, उसके बाद खाली कराया है। ये कार्रवाई तो यहाँ पर उसके बाद समाप्त।
भाजपा के वरिष्ठ विधायक और पूर्व मंत्री अजय बिश्नोई ने एक बार फिर अपनी ही पार्टी की सरकार पर सवाल खड़ा किया है। विधायक अजय बिश्नोई ने ट्वीट कर कहा कि सी एम शिवराज सिंह चौहान चिरायु अस्पताल में स्वास्थ्य का लाभ कर रहे हैं।
मेरी शुभकामना है शीघ्र स्वस्थ होकर वापस लौटे। साथ ही मुख्यमंत्री से अनुरोध है कि चिरायु अस्पताल में रहते हुए ये भी देखें कि चिरायु में ऐसा क्या है जो कि हम नो लिमिट बजट और सतत मॉनिटरिंग के बाद भी प्रदेश के एक भी शासकीय मेडिकल कॉलेज चार माह में नहीं बना पाए, क्योंकि प्रदेश के सभी वी I P Chirayu की शरण में जाने को मजबूर हैं। शहर में अवैध शराब के कारोबार को रुकवाने के लिए अब सांसद को दखल देना पड़ा है। जिला आबकारी अमले ने सांसद राकेश सिंह से प्राप्त शिकायत के बाद शक्तिनगर की पहाड़ी स्थित ठाकुरताल इलाके में कच्ची शराब बनाने के अड्डे को नष्ट किया है। आबकारी ने यहां से चौंतीस सौ किलो लाहन और बीस लीटर तैयार कच्ची शराब जब्त की है।
ड्रम मिले। अभी गिनती नहीं बाकी है, गिनती होगी आखिरी में। ऊपर होंगे ना, ऊपर उधर से है ऊपर। गुड़ ही गुड़ है।
इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।